जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे साल 2020 में दशहरे का पर्व यानी Vijayadashami का पर्व कब मनाया जाएगा और दशहरा पूजा के लिए शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और विजय मुहूर्त का समय क्या है। इसके अलावा हम बात करेंगे dussehra puja vidhi के बारे में और साथ ही हम जानेंगे अपराजिता पूजाविधि व शस्त्र पूजा विधि के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, दशहरे का पर्व हिंदुओं के प्रमुख त्योहारों में से एक है। यह पर्व अश्विन मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली नवरात्रि के दसवें दिन अर्थात दसवीं तिथि को मनाया जाता है। कुछ जगहों पर इसे Vijayadashami के नाम से भी जाना जाता है। भगवान राम ने इस दिन रावण का वध किया था। इसे असत्य पर सत्य की विजय के रूप में जाना जाता है, इसीलिए इस दशमी को Vijayadashami के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, Vijayadashami भगवान राम की विजय और दुर्गा पूजा के रूप में मनाया जाता है। लेकिन इस बार तिथियों को लेकर संशय चल रहा है, इसलिए इस बार कंफ्यूजन है कि दशहरा 25 अक्टूबर को मनाया जाए या फिर 26 अक्टूबर को। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि दसवीं तिथि कब शुरू होगी और कब समाप्त होगी। तो आपको बता दें, दसवीं तिथि की शुरुआत 25 अक्टूबर को सुबह सात बजकर इकतालीस मिनट पर हो जाएगी और दसवीं तिथि की समाप्ति 26 अक्टूबर को सुबह 9 बजे होगी। क्योंकि रावण दहन शाम को किया जाता है और दशहरे का पर्व उस दिन मनाना शास्त्र सम्मत रहता है जिस दिन दसवीं तिथि अपराह्न काल व्यापनी हो, यानी कि दोपहर में लगी हो या फिर विजय मुहूर्त व्यापनी हो। तो इस हिसाब से देखें तो दशहरे का पर्व 25 अक्टूबर को ही मनाना शास्त्र सम्मत रहेगा। और बात करें विजय मुहूर्त की, तो आपको बता दें कि विजय मुहूर्त 25 अक्टूबर को दोपहर में एक बजकर सत्तावन मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग 45 मिनट की रहेगी। और बात करें अपराह्न काल मुहूर्त की, तो अपराह्न काल मुहूर्त 25 अक्टूबर को दोपहर एक बजकर बारह मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग दो घंटा पंद्रह मिनट की रहेगी। आप अपने दशहरे की पूजा इसी शुभ मुहूर्त में संपन्न करें। लेकिन बंगाल में Vijayadashami का पर्व 26 अक्टूबर 2020 दिन सोमवार को मनाया जाएगा।
दोस्तों, इस दिन भगवान श्री राम के साथ साथ माता सीता, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न की पूजा का भी विधान है। वहीं इस दिन माँ दुर्गा की पूजा और शमी की पूजा का भी विशेष महत्व है। इस दिन प्रातःकाल माँ दुर्गा का पूजन करने के बाद विसर्जन करना चाहिए। आपको बता दें कि दशहरे के दिन अपराजिता पूजा का भी विधान है। अपराजिता पूजा अपराह्न के समय होती है। पूजा के लिए आप ईशान कोण यानी पूर्व उत्तर दिशा में भूमि को साफ सुथरा कर लें और फिर गंगा जल छिड़क कर उसे शुद्ध कर लें। तत्पश्चात चंदन या कुमकुम से अष्टदल कमल बनाएं। फिर अष्टदल कमल के मध्य में अपराजिताय नमः मंत्र से देवी अपराजिता का आह्वान करें और माँ जया का दाईं ओर जयाय नमः मंत्र से आह्वान करें। तत्पश्चात बाईं ओर माँ विजया का विजयाय नमः मंत्र से आह्वान करें। और अगर आपके पास अपराजिता, जया और विजया माता की प्रतिमा ना हो तो आप तीन सुपारी लेकर उसमें मौली लपेटकर उसे स्थापित कर दें। इन्हें ही देवी का स्वरूप मानकर आप अपनी विधिवत पूजा अर्चना कर सकते हैं। इसके बाद आप माता को रोली, अक्षत, फल फूल चढ़ाकर विधिवत पूजा करें, धूप दीप जलाएं और माँ की आरती करें। माँ अपराजिता का पूजन करने से घर में खुशियाँ आती हैं। दोस्तों, दशहरे के दिन नीलकंठ के दर्शन करना बेहद शुभ होता है। आप चाहें तो दशहरे के दिन प्रातः नीलकंठ महादेव के मंदिर जाकर और शिवलिंग पर जल अर्पित करें, बेलपत्र चढ़ाकर विधिवत पूजा करें और मंदिर में या घर पर शमी का वृक्ष हो तो उसकी भी पूजा करें। एक तांबे के लोटे में जल लेकर शमी वृक्ष की जड़ में जल अर्पित करके तीन बार परिक्रमा करें। जब श्री राम रावण से युद्ध करने गए थे तो सबसे पहले उन्होंने शमी वृक्ष की पूजा की थी। शमी की पूजा करने से आरोग्य व धन की प्राप्ति होती है। दोस्तों, दशहरे के दिन क्षत्रिय लोग अस्त्र शस्त्र की पूजा भी करते हैं या व्यापारी लोग अपने लेजर व बही खातों की भी पूजा करते हैं। आप इस दिन लकड़ी की चौकी पर स्वच्छ वस्त्र बिछाकर श्री राम जी की प्रतिमा स्थापित करें और एक देसी घी का दीपक जलाएं। फिर अपने अस्त्र शस्त्र, बही खाते आदि साफ सुथरे करके पूजा स्थल पर लाल कपड़े के ऊपर रखें। फिर इसमें गंगा जल छिड़कें, हल्दी, चंदन, रोली, अक्षत आदि अर्पित करें और बही खातों पर रोली से स्वास्तिक का चिन्ह बना लें और अपने अस्त्र और बही खातों पर शमी के पत्ते चढ़ाएं। ऐसा करना बहुत ही शुभ होता है। फिर बूंदी के लड्डू व केले का भोग लगाएं। तत्पश्चात श्री राम जी की आरती करें। अपने घर परिवार व कारोबार की मंगल कामना के लिए प्रार्थना करें। इसके बाद सभी लोगों में प्रसाद वितरण करने के बाद स्वयं खाएं।
आपको बता दें कि दशहरे की पूजा में रावण की भी पूजा की जाती है। इसमें गोबर या आटे के दस गोले बनाए जाते हैं, जिसको कटोरी सा आकार दिया जाता है। इन्हें पांच एक लाइन में और पांच एक लाइन में रख दें। इसके बाद सूखे आटे से गोलों के चारों ओर चौकोर खाना बनाएं और ऊपर तिकोना सिर और हाथ व पैर बनाएं। फिर दसों गोलों में थोड़ा थोड़ा दही रखेंगे और इसके बाद रुई रखेंगे। तत्पश्चात नवरात्रों में जो जौ के जवारे रखे हैं उन्हें रखेंगे। इसके बाद रोली अक्षत लगाएं, पीले फूल अर्पित करें और दही का पंचामृत बनाकर उन्हें भोग लगाएं और धूप दीप जलाकर विधिवत आरती करें और पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, इस पूजा के बाद ही शाम को रावण दहन किया जाता है और जो जवारे हैं उन्हें पूजा के बाद महिलाएं अपने बालों पर रखती हैं तथा पुरुष व बच्चे अपने कानों में रखते हैं। ऐसा करना बेहद शुभ होता है। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।